Hello friends, मैं Sampada Kulkarni आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Tech-Talks में। इस video series में मैं आपको Tree data structure explain कर रही हूँ। कंटेंट को जाने से पहले मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आप तक मैंने चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Tech-Talks को subscribe कीजिए और बेल रिंगिंग रखिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ट्री traversal क्या होता है। ट्री traversal के दो टाइप्स होते हैं, DFS and BFS। DFS is depth first traversal technique और BFS जो होता है वो होता है ब्रेड्थ फर्स्ट traversal टेक्निक। अभी आप मैंने जो एनिमेशन के साथ एक्सप्लेन करने की कोशिश की है वो है डेप्थ के साथ जो ट्री ट्रैवर्स होता है, डेप्थ में जो ट्री ट्रैवर्स होता है उसको डेप्थ फर्स्ट traversal टेक्निक बोलते हैं, और जो Level वाइज होता है, ब्रेड्थ वाइज होता है, उसको ब्रेड्थ फर्स्ट traversal टेक्निक बोलते हैं। अभी आप देख सकते हो डेप्थ फर्स्ट traversal के और तीन सब टाइप्स है, जो है pre order, in order and post order traversal. अभी ये जो तीनों टाइप्स है वो depends on position of root node. जो Root नोड की पोजीशन होती है उस पर ये डिपेंड करता है कि ये किस ऑर्डर में ट्रैवर्स होता है। अगर इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मैं यहाँ पे राइट अप कॉर्नर पे शॉर्टकट लिंक प्रोवाइड कर रही हूँ प्ले लिस्ट का, जिसपे मैंने सारे ट्री traversal एक्सप्लेन किए हुए हैं। और डेप्थ फर्स्ट traversal जो होता है वो Level वाइज ट्रैवर्स होता है, इसलिए उसको Level ऑर्डर traversal भी हम बोलते हैं। तो हम यहाँ पे अभी In-order पे फोकस करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि binary tree traversal in order में हम कैसे ट्रैवर्स कर सकते हैं। अगर हमें In-order में ट्रैवर्स करना है तो उसका सीक्वेंस होता है लेफ्ट नोड और a left sub tree, root node and right sub tree. तो मैं यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन कर रही हूँ। अगर मेरे पास ये सिंपल वाला ट्री है जिसका Root नोड है ए, जिसका लेफ्ट Child है बी और जिसका राइट Child है सी, तो अगर ये ही ट्री मुझे In-order में ट्रैवर्स करना है, that is left root node and right sequence में, तो हमें कैसे ट्रैवर्स करना है? तो हमें सबसे पहले लेफ्ट से स्टार्ट करना होगा। Root से स्टार्ट करते हुए हम लेफ्ट Child चेक करेंगे, लेफ्ट Child अगर है तो हम उसको प्रोसेस कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने लेफ्ट Child को प्रोसेस कर लिया है। उसके बाद हमें इस लेफ्ट चाइल्ड से फिर से Root नोड तक जाना है, लेफ्ट चाइल्ड से Root नोड तक। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यही सारी चीजें इस एरो के साथ एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अभी आप सोच रहे होंगे कि अगर आपको Tree data structure पता है तो हम अपर Level पे, that is parent level पे मूव नहीं हो सकते हैं, और उसको मूव होने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि Tree data structure में जो होता है वो एड्रेसेस हम Parent नोड में Child नोड के सेव करते हैं, Child नोड में Parent नोड के एड्रेसेस हम सेव नहीं करते हैं। तो हम कैसे मूव बैक करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो सेशन में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। फिलहाल आप जस्ट यही ध्यान में रखिए कि अभी लेफ्ट Child हमारा प्रोसेस हो चुका है और अब अभी हमारे Root नोड की बारी है। तो ये आ गया आपका Root, और Root नोड क्या है आपका ए, तो ये भी मैंने प्रोसेस कर लिया। अभी Root नोड होने के बाद हमें राइट को मूव होना है, तो चलो हम राइट को मूव होते हैं और राइट Child सी को हम यहाँ पे डिस्प्ले कर लेते हैं। तो जो कि मैंने अभी आपको बोला कि ये जो है हम बी से ए तक कैसे मूव होंगे, तो यही हमारा क्वेश्चन है कि how we are going to move back from child node to the parent node. तो इसके लिए हमारे पास सोल्यूशन है। तो सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है हमारे पास हमारे दो एल्गोरिदम्स, जो कि है recursive algorithm and non recursive algorithm. तो recursive In-order algorithm मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, अगर आपको उसकी शॉर्टकट लिंक चाहिए तो मैं यहाँ पे राइट अप कॉर्नर पे वो फ्लैश कर रही हूँ, आप वो भी देख सकते हो। और साथ साथ आप यहाँ पे मैं non-recursive algorithm explain करने वाली हूँ। Non recursive in order binary tree traversal, ये हम मेरे आज के वीडियो सेशन का टॉपिक है। तो In-order traversal का non-recursive algorithm क्या होता है मैंने यहाँ पे आपको दिया हुआ है। मेरे फंक्शन का नाम है In-order, जिसपे मैं Root नोड पास कर रही हूँ। टोटल 5 स्टेप्स है, उसमें से मेरी फर्स्ट स्टेप है to create a stack data type of data type structure node, जो कि हमारा नोड Data Structure है। अभी नोड क्या होता है ये सारी चीज़ें मैंने पहले प्रीवियस वाले सारे वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। I hope आपको ये सारी चीज़ें पता है। आपको स्टैक Data Structure भी पता है। और हम स्टैक Data Structure क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि स्टैक की जो प्रॉपर्टी है लास्ट इन फर्स्ट आउट, वही प्रॉपर्टी हमें हेल्प करेगी स्टैक में से उसके Child नोड से Parent नोड तक मूव होने के लिए, इसलिए हम स्टैक Data Structure यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो हमें सबसे पहले वो स्टैक क्रिएट कर लेना है और हमें करंट नोड जो वेरिएबल है उसको Root के साथ इनिशियलाइज कर लेना है। अभी ये जो थर्ड वाला स्टेप है वो वाइल लूप है, जिसमें हम सबसे पहली कंडीशन चेक करेंगे कि करंट नोड जो है हमारा वो नल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर Root ही हमारा नल है तो हम आगे जाके कुछ नहीं परफॉर्म कर सकते हैं और हमें यहीं पे स्टॉप कर लेना है। पर अगर हमारा Root नोड नल नहीं है, मतलब कि Root नोड में डेटा और वैल्यू अवेलेबल है, तो हमें ट्री ट्रैवर्स करना है। इसलिए हमें सबसे पहले चेक करना है कि करंट नोड हमारा Root नल नहीं है। तो अगर ये नहीं है तो हमारा जो अभी करंट नोड है वो हमें स्टैक में पुश कर लेना है और हमें करंट नोड रीसेट करना है करंट नोड कैसे हमें रीसेट करना है, तो जिसमें जो अभी करंट नोड है उसका लेफ्ट Child हम असाइन कर लेंगे और उसको हम अपडेट कर लेंगे इस करंट Root नोड को। फिलहाल आपको ये थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा, पर मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में एग्जांपल के साथ ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाली हूँ, तभी आपको ये एकदम पक्का समझ में आ जाएगा कि मुझे यहाँ पे क्या बोलना है। तो ये हो गया आपका थर्ड स्टेप, ये आपको कंटिन्यू एग्जीक्यूट करते जाना है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और ध्यान में रखने के लिए बोल रही हूँ कि ये जो फर्स्ट वाइल लूप है यानी कि स्टेप नंबर 3, इसमें हम लेफ्ट Child को मूव होने वाले हैं और लेफ्ट Child को हम कंटिन्यूसली मूव होते रहेंगे जब तक कि आपके लेफ्ट Child जो है वो leaf नोड नहीं है, मतलब कि उसके लेफ्ट Child में नल नहीं है, तब तक हम यहाँ पे मूव होते जाने वाले हैं। तो ये लूप हमारा कंटिन्यू चलता रहेगा जब तक आप left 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 करके एंड तक नहीं आ जाते। जब आप एंड तक आ जाते हो इसका मतलब आपके लेफ्ट Child को लेफ्ट Child नल का, आपके करंट नोड को left child null root null node है, तब आपको यहाँ पे रुक जाना है। अभी आपके करंट नोड में नल आ गया, इसलिए मेरा नेक्स्ट वाइल लूप सबसे पहला कंडीशन चेक करेगा, करंट नोड जो है वो आपका नल है और उसके साथ साथ हमारा स्टैक एम्प्टी नहीं है, हमारे स्टैक में कुछ ना कुछ डेटा अवेलेबल है। अगर ये दोनों कंडीशन, क्योंकि यहाँ पे मैंने दिया हुआ है एंड, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे एंड यूज किया है, तो अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू है तो ही हमें इस वाइल लूप में एंटर करना है। और वाइल लूप में एंटर करने के बाद आप देख सकते हो सबसे पहला वाला मेरा स्टेप है जो कि आपका टॉप ऑफ the stack है, वो हमें पॉप करना है और उसको डिस्प्ले कर लेना है। अभी आपको मैं यहाँ पे और एक चीज़ हाईलाइट करने वाली हूँ जो कि है सबसे पहले हमारा क्या होता है, हमें क्या करना है, तो सबसे पहले हमें लेफ्ट को सबसे पहले ट्रैवर्स कर लेना है, इसलिए हमने यहाँ पे ये जो वाइल लूप यूज़ किया था वो लेफ्ट को जाने के लिए यूज़ किया था। अभी लेफ्ट तो हो गया क्योंकि लेफ्ट का जो Child है वो नल हो गया, इसलिए कंडीशन फॉल्स हो गया, इसलिए हम इस लूप में आ गए। तो उसमें सबसे पहले हमें क्या करना है, अभी जो कि हमारा Root नोड है उसको हमें प्रोसेस कर लेना है। प्रोसेसिंग मतलब डिस्प्ले। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, उसी नोड को मैंने पॉप कर लिया स्टैक में से और उसको मैंने यहाँ पे डिस्प्ले कर लिया। अभी ये हो गया आपका लेफ्ट, ये हो गया आपका राइट। अभी किसकी बारी है, अभी फिर से हमारी बारी है राइट नोड की। तो इसलिए हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है 4.2 वो है आपको करंट नोड फिर से अपडेट करना है, जो कि आपने पॉप किया था एलिमेंट, उसके राइट Child को हमें उसको असाइन कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सीक्वेंस, लेफ्ट Root नोड को डिस्प्ले करना और फिर राइट को जाना, और फिर राइट को जाने के बाद हमें फिर से स्टेप 3 को मूव होना है, क्योंकि राइट Child को फिर से अगर लेफ्ट Child अवेलेबल है तो हमें फिर से लेफ्ट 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 करके लेफ्ट मोस्ट नोड पे जाके उसको डिस्प्ले करके फिर से उसके राइट को चेक करना है। सो यही सीक्वेंस हमें बार बार फॉलो करनी है और वो फॉलो करने के बाद एट the end आपको क्या चेक करना है कि आपका जो करंट नोड है वो अगर नल है और आपका स्टैक उसके साथ साथ एम्प्टी है, तो ये दोनों कंडीशन अगर ट्रू है इसका मतलब है हमारा ट्री ट्रैवर्स करके हो चुका है। तो आप प्लीज़ कंटिन्यू कीजिए इस वीडियो को, क्योंकि मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको इसका एग्जाम्पल एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये वाला जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया था लास्ट वाला एग्जाम्पल, वही मैं in order non recursive traversal के साथ एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो सबसे पहला टास्क है हमारा स्टैक क्रिएट करना, क्योंकि स्टेप 1 जो है वो क्रिएशन ऑफ स्टैक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने स्टैक यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। ये मैं आपको यहाँ पे ड्राई रन करके एक्सप्लेन कर रही हूँ। I hope आप सबको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही है कि मैं आपको ये कैसे एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन कर रही हूँ। अभी इसके साथ जो मेरा स्टेप नंबर 2 है वो जो है करंट नोड हमें Root के साथ इनिशियलाइज करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने करंट नोड को Root के साथ इनिशियलाइज कर लिया। अभी मेरा स्टेप 3 जो है वो है वाइल लूप, जो कि हम कंटिन्यू एग्जीक्यूट करते रहेंगे जब तक कि हमारी कंडीशन ट्रू है। और हमारी कंडीशन क्या है, करंट नोड जब तक नल नहीं है हमें ये कंटिन्यू करते जाना है। तो सबसे पहले देख लो कि कंडीशन ट्रू है या फॉल्स। मेरा करंट नोड जो है उसमें वैल्यू है ए जो कि नल नहीं है, तो कंडीशन मेरी ट्रू हो गई है। तो फिर हमें क्या करना है, इस करंट नोड को हमें स्टैक में पुश कर लेना है। इसका मतलब मैं इस ए को अभी स्टैक में पुश करने वाली हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ए को स्टैक में पुश कर लिया। उसके बाद हमें करंट नोड को अपडेट करना है। क्या अपडेट करना है, आपके करंट नोड को जो कि फिलहाल करंट नोड है उसके लेफ्ट Child को आपको करंट नोड बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा अगला वाला स्टेप, तो ये हो गया मेरा करंट नोड जो कि ए का लेफ्ट है जो है बी। तो मेरा अभी करंट नोड अपडेट हो गया। अभी मैं बी को करंट नोड बोलने वाली हूँ। तो मेरा बी करंट नोड है वो फिर से वाइल लूप की कंडीशन चेक करेगा। अगर मेरा करंट नोड नल नहीं है तो हम फिर से एंटर करेंगे वाइल लूप में, जिसमें हमें करंट नोड स्टैक में पुश करना है। तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हो कि मैंने अभी बी को भी स्टैक में पुश कर लिया है। उसके बाद फिर से हमें करंट नोड को अपडेट कर लेना है, जो कि मेरा अभी फिलहाल करंट नोड है बी, उसका लेफ्ट Child मतलब कि नल, इसको मैंने बी के लेफ्ट Child को मैंने असाइन कर लिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा करंट नोड जो है वो बी का लेफ्ट Child है, इसका मतलब कि वो नल है क्योंकि बी को लेफ्ट Child प्रेजेंट नहीं है। तो आप देख लो, जान लो, समझ लो कि ये कंडीशन ट्रू होगी या फॉल्स। तो आप सही बोल रहे हो कि ये कंडीशन हो गई फॉल्स, क्योंकि अभी आपका करंट नोड जो है वो हो गया है नल। तो ये कंडीशन फॉल्स होने के बाद हमें क्या करना है, तो हमें स्टेप नंबर 4 पे जाना है। पहला वाला कंडीशन तो हमारा ट्रू है, मतलब कि करंट नोड जो है वो नल है, उसके साथ साथ हमारा स्टैक एम्प्टी नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो स्टैक में दो वैल्यू अवेलेबल है। और फिर से प्लीज आप ये एक बार सोच लो कि टॉप ऑफ the stack क्या है, क्योंकि नेक्स्ट वाले स्टेप में हमें जो टॉप ऑफ the stack है वो हमें पॉप करना है। तो हमें दोनों कंडीशन ट्रू है, इसलिए हम इस वाइल लूप में जाके सबसे पहले हम जो टॉप ऑफ the stack है उसको पॉप कर लेंगे और उसको डिस्प्ले कर लेंगे। तो सोचो कि हमें पॉप क्या करना है, तो हम बी को पॉप कर लेंगे। ये मैंने पॉप कर लिया और ये यहाँ पे मैंने डिस्प्ले कर लिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने सबसे पहले लेफ्ट Child को डिस्प्ले कर लिया है। अभी अब की बारी है कि ये जो बी हो गया है, यहाँ से आपको फिर से Root नोड को मूव होना है, जो कि आपका सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था कि हम इस Child नोड से Parent नोड को मूव कैसे होंगे। तो आपका सोल्यूशन जो है, तो वो सोल्यूशन यहाँ पे प्रेजेंट है, जो कि है आपका स्टैक। आपको स्टैक जो है वो हेल्प करेगा आपके Child Level से Parent Level तक मूव होने के लिए, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो आपका नेक्स्ट वाला कंडीशन क्या है, ये डिस्प्ले होने के बाद आपको करंट नोड जो है वो करंट नोड जो आपको फिर से अपडेट करना है, रीअसाइन करना है किससे, तो जिसको जो वाला आपका पॉप्ड वाला एलिमेंट था उसके राइट Child से, तो उसका राइट Child भी नल है। तो यहाँ पे आप जस्ट ऑब्जर्व कीजिए कि आपका जो करंट नोड है वो फिर से अपडेट हो गया नल को, क्योंकि बी का राइट Child जो है वो है नल। अभी ये जो नल है तो आपको फिर से क्या करना है, आपको स्टेप नंबर 3 पे जाना है। स्टेप नंबर 3 को जाने के बाद आपको चेक करना है करंट नोड आपका नल है या नहीं। तो ये तो नल हो गया, ये नल होने के बाद ये तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो ये स्टेप नंबर 4 पे चलाया जाएगा। स्टेप नंबर 4 पे जाने के बाद आपका करंट नोड जो है वो है नल और आपका स्टैक एम्प्टी नहीं है, तो दोनों कंडीशन ट्रू हो गए। तो हमें फिर से क्या करना है, हमें पॉप करना है। तो ये जो पॉपिंग है इसका मतलब हम Child Level से Parent Level तक मूव होने वाले हैं और हम इस ए को अभी पॉप करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो मैंने ए को पॉप कर लिया और मैंने ए को डिस्प्ले कर लिया। तो आप समझ सकते हो कितने इजीली हमने Child Level से Parent Level तक मूव कर लिया, क्योंकि हमारे पास ये स्टैक है। तो स्टैक हमें हेल्प करता है to move from child level to the parent level. और अभी इसके बाद हमें क्या करना है, अभी मैंने इसको डिस्प्ले कर लिया, हमें फिर से करंट नोड को अपडेट करना है। क्या होगा करंट नोड अपडेट, जो अभी आपका पॉप्ड एलिमेंट है वो कौन सा है, ए। ए को राइट Child अगर है तो उस राइट Child को हमें करंट नोड से अपडेट करना है, मतलब कि अभी आपका करंट नोड जो है वो बन जाएगा सी।
आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है, मेरा जो करंट नोड है वो ए का राइट Child है, इसका मतलब कि सी। तो मेरा करंट नोड जो हो गया वो सी। उसके बाद हमें कहाँ पे जाना है, हमें फिर से स्टेप नंबर 3 पे जाना है। स्टेप नंबर 3 हमें क्या बोलता है, फिर से हमें स्टेप नंबर 3 हमें बोल रहा है कि कंडीशन चेक करो, करंट नोड अगर आपका नल नहीं है तो आप वाइल लूप में एंटर कर सकते हो। तो मेरा कंडीशन तो ट्रू हो गया क्योंकि मेरा करंट नोड जो है वो है सी, जो कि नल नहीं है, तो कंडीशन ट्रू हो गया, इसलिए हमें उस नोड को, करंट नोड को स्टैक में यहाँ पे पुश कर लेना है। तो आप ऑब्जर्व कर सकते हो ये मैंने सी को यहाँ पे पुश कर लिया। उसके बाद फिर से हमें करंट नोड को अपडेट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने करंट नोड को अपडेट कर लिया। किससे अपडेट करना है, जो अभी मेरा करंट नोड है उसके लेफ्ट Child से हमें अपडेट करना है। तो सी का लेफ्ट Child आप देख सकते हो यहाँ पे सी का लेफ्ट Child है नल, तो मेरा करंट नोड हो गया नल। तो फिर से वो वाइल लूप पे जाएगा, कंडीशन तो फॉल्स हो गया। फिर से स्टेप नंबर 4 पे जाके कंडीशन ये ट्रू हो गया सेकंड वाले वाइल लूप का, क्योंकि करंट नोड है नल और स्टैक नॉन एम्प्टी है, तो हमें टॉप ऑफ the stack जो है वो स्टैक में से पॉप करना है। तो हमें क्या पॉप करना होगा, हमें सी यहाँ से पॉप करना होगा और उसको डिस्प्ले करना होगा। तो ये मैंने यहाँ पे डिस्प्ले कर लिया है। उसको डिस्प्ले करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, फिर से हमें करंट नोड अपडेट करना है। किससे अपडेट करना है, पॉप्ड एलिमेंट के राइट Child से। तो हमारा पॉप्ड एलिमेंट कौन सा है, सी, उसका राइट Child यहाँ पे आप देख सकते हो, जो कि फिर से नल है। यहाँ पे मैंने फिर से वही सारी चीजें एक्सप्लेन की है। तो मेरा करंट नोड जो है वो सी का राइट Child है, जो कि है नल। उसके बाद मैं फिर से स्टेप नंबर 3 को जाऊंगी। स्टेप नंबर 3 जो है मेरा वो करंट नोड अगर नल नहीं है तो ही हमें ये सारी चीजें परफॉर्म करनी है। स्टेप नंबर 3 की दोनों स्टेप्स, that is 3.1 and 3.2, पर ये कंडीशन हमारी फॉल्स हो गई है, इसलिए वो 4 पे जाएगा। 4 को जाने के बाद अभी आप सोचो कि ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स। मेरा करंट नोड नल होना चाहिए और उसके साथ साथ स्टैक एम्प्टी नहीं होना चाहिए, not empty. तो आप देख सकते हो आपका करंट नोड जो है वो तो नल है पर स्टैक में कुछ नहीं है, इसका मतलब मेरा स्टैक एम्प्टी है। तो अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो मेरा वाइल लूप फॉल्स हो गया और मैं इस 4.1, 4.2, 4.3 एग्जीक्यूट नहीं करने वाली हूँ। अभी स्टेप नंबर 5 को मैं डायरेक्टली मूव होके मुझे अगर मेरा करंट नोड नल है और स्टैक भी एम्प्टी है, इसका मतलब हमने पूरा ट्री In-order में ट्रैवर्स कर लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो In-order traversal जो है वो है बी ए सी। तो बी है आपका लेफ्ट, ए है आपका Root नोड, सी है आपका right. So left root right, इस सीक्वेंस में मैंने ये ट्रैवर्स कर लिया है, ये ट्री ट्रैवर्स कर लिया है with the help of non recursive algorithm. So I hope all dear friends कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई है।
Thank you for listening and watching my video. Comment देना ना भूलिए। उसके साथ साथ मैं यहाँ पे आपको मेरे चैनल को subscribe करने के लिए शॉर्टकट लिंक दे रही हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए। उसके साथ साथ मैं नेक्स्ट वीडियो का शॉर्टकट लिंक भी यहाँ पे दे रही हूँ और इस पूरे वीडियो सीरीज का प्लेलिस्ट भी मैं आपके लिए प्रोवाइड कर रही हूँ। So thank you friends and stay tune with Tech Talks. Thank you.